आज भी आधे से ज्यादा हिंदू, डिस्पाइट राम मंदिर, despite Sangh, despite Modi, despite all polarisation so called, इन सब के बावजूद आधे से ज्यादा हिंदू आज भी देश में भाजपा को वोट नहीं करते। क्योंकि इसलिए नहीं कि वो हिंदू हैं या मुसलमान हैं, क्योंकि वो भाजपा, मेरी अपनी समझ है, क्योंकि वो भाजपा के विचारधारा से उनका इत्तेफाक नहीं है। तो जो लोग जाति से बच गए वो हिंदू मुसलमान बनकर वोट कर देते हैं। इन दोनों से जो बचा, तो ये वो दौर है जब लालू जी का, लालू जी का एक नया राजनीतिक जो प्रादुर्भाव हुआ बिहार में, उसको समाज ने देखा, जिसको आगे चलकर बिहार में उसको जंगल राज बताया गया। इंडिया अलायंस क्या है? ये सिर्फ 10-12 अलग-अलग राजनीतिक नेताओं और दलों का एक साथ मंच पर आने से, उससे उनकी अपनी अपनी ताकत तो है, लेकिन उनके बीच की सिनर्जी तो कुछ है नहीं, कोई कॉमन नैरेटिव है नहीं, कोई कॉमन एजेंडा है नहीं, कोई कॉमन प्रयास भी नहीं है। तो उन सिर्फ नेताओं के एक कमरे में साथ आकर बैठ लेने से, उनके साथ में बैठ के चाय पीने से, उनके एक साथ में बैठ के संवाददाता सम्मेलन करने से तो फायदा होगा नहीं।
आप इसे हमारी सिनिसिज्म कहें या एक सैड रियलिटी कहें कि एक भारतीय राजनीति में ये सोचना कि ये कास्ट और रिलीजन के बियॉन्ड जाएगी बात, ये किसी को विश्वास नहीं होता। और खास करके तब कहें कि बिहार में ऐसा हो सकता है, आप इसको जोक कहेंगे। लेकिन जब इलेक्शन गुरु Prashant Kishor इतनी धूप में, ठंड में और बारिश में अगर आप देखते हैं डेली ये 16 से लेकर 20 किलोमीटर 25 किलोमीटर घूम रहे हैं पिछले 16 महीनों से, तो आपको फिर से एक सोचना पड़ता है कि आपका फंडामेंटल बिलीफ सिस्टम जो है उसको क्वेश्चन करने की जरूरत पड़ती है। इन्होंने अपनी यात्रा शुरू की थी भितिहरवा गांधी आश्रम से, जहां से गांधी जी ने 1917 में अपनी सत्याग्रह शुरू की थी। इन्होंने एक अपना एक अलग तरह का सत्याग्रह लॉन्च किया, बिहार के लोगों को बताना कि आप जब वोट देते हो तो कास्ट के लिए नहीं, रिलीजन के लिए नहीं, अपने बच्चों के लिए दो। हो गए 16 महीने हो गए, क्या रहा है इनका अनुभव, इन्होंने क्या सीखा, क्या चेंज किया, अब इनसे हम डायरेक्टली सुनते हैं। प्रशांत जी बताएं, 16 महीने
जी
कैसा रहा एक्सपीरियंस अब तक?
अच्छा है, जो सोचकर आए थे उससे बेहतर है। जितनी कठिनाइयों का अंदाज़ा यात्रा शुरू करने से पहले था, इस अभियान को शुरू करने से पहले था, आ, उससे उसके मुकाबले मुझे ऐसा लग रहा है कि उससे बेहतर परिणाम देखने को मुझे अभी तक मिले हैं। लेकिन having said so, I would still call it an hypothesis which is being tested. मैं उनमें से नहीं हूँ जो आगे बढ़ के चीज़ों का का दावा करे जब तक मैंने उसको किया नहीं है। मेरी एक अपनी सोच है जो मैंने 10 साल पहले संयुक्त राष्ट्र संघ में और बाद में फिर 10 साल यहाँ राजनीतिक क्षेत्र से जुड़कर जो मैंने, मेरा जो अनुभव रहा, जो मैंने काम किया, उन सबको एक साथ लाकर मैंने बिहार के लिए, बिहार की परिस्थिति में बेहतरी के लिए जो परिकल्पना बनाई है, सब कुछ अपना जीवन का, अपनी सोच, अपनी व्यवस्था, अपना साधन, सब कुछ दाव पर लगाया है और उस सब का समायोजन है ये Jan Suraaj, जिसमें हमारी सोच ये है कि बिहार में एक ऑल्टरनेट व्यवस्था बने। ये सिर्फ दल बनाने की प्रक्रिया नहीं है, ये चुनाव लड़ने की प्रक्रिया नहीं है। आपने गांधी का जिक्र किया, आपने चंपारण आंदोलन की बात करी। बहुत लोग जब चंपारण के आंदोलन की बात करते हैं तो वो सीधा ऐसा बताते हैं कि चंपारण का आंदोलन हुआ और देश को आज़ादी मिली। ऐसा नहीं है, चंपारण के आंदोलन से देश को आज़ादी नहीं मिली। चंपारण के आंदोलन से देश को वो हथियार, वो रास्ता मिला जिस पर आगे चलकर देश को आज़ादी मिली। अगर गांधी जी ने यहाँ चंपारण का आंदोलन नहीं किया होता तो शायद आप नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट नहीं देखते, तब सिविल डिसोबीडियंस नहीं देखते, तब जनता का, देश का, देश के लोगों का इस बात में बिलीफ नहीं होता कि अहिंसा, सत्याग्रह ये भी वो हथियार है जिसके द्वारा आप अंग्रेजों से लड़ सकते हैं, उनको हरा सकते हैं। तो जो हम लोग यहाँ कर रहे हैं ये सिर्फ दल बनाकर चुनाव लड़ने की बात नहीं है, ये समाज को ये बताकर, समझाकर उनके मदद से एक ऐसे दल बनाने का प्रयास है जो कि बिहार में लोगों की जीवन में सही मायनों में परिवर्तन लाए। क्योंकि हम लोग पिछले 40, 45, 50 सालों से, अगर आप दलों के नेताओं की विचारधाराओं की बात छोड़ भी दें, सभी दल, सभी नेता, सभी विचारधारा के लोगों ने बिहार में काम उनको करने का जनता ने अवसर दिया है। बिहार के लोगों ने जातियों पर वोट किया, बिहार के लोगों ने धर्म पर वोट किया, बिहार के लोगों ने विचारधारा पर वोट किया, नेताओं का चेहरा देखकर वोट किया। सब कुछ करने के बाद भी आज दे, बिहार देश का सबसे गरीब, पिछड़ा, सबसे ज्यादा भुखमरी और बेरोजगारी वाला राज्य है। आज भी करोड़ों बिहार के बच्चे अपने परिवार के भरण पोषण के लिए बिहार को छोड़कर, अपने परिवार को छोड़कर बाहर जाने के लिए मजबूर हैं। तो कहीं ना कहीं बिहार को, हम सबको, जो हम लोग बिहार के लोग हैं, हमें ये सोचने की जरूरत है कि जिस रास्ते पर हम लोग चलकर आए हैं अभी तक, उस रास्ते से तो हमारी स्थिति नहीं सुधरेगी। सिर्फ ये कह देना, कह देने मात्र से कि यहाँ भ्रष्टाचार है, तो आप तो खुद पत्रकार हैं, देश के स्तर पर बड़े पत्रकार हैं, आपको मालूम है कोई ऐसा देश का हिस्सा नहीं है जहाँ भ्रष्टाचार नहीं है। सिर्फ ये कह देना कि बिहार इसलिए पिछड़ा है कि यहाँ जातियां हैं, तो भाई जाति तो हर राज्य में है। कुछ ऐसा यूनिक है, कुछ ऐसा अलग है जिसको समझने की जरूरत है और उसी को समझाने का हम लोग प्रयास कर रहे हैं, जिसको मैं एक शब्द में कहता हूं राजनीतिक बंधुआ मजदूरी।
ये जो बिहार की परेशानी है वो इसलिए नहीं है कि यहाँ भ्रष्टाचार बहुत है, इसलिए नहीं है कि यहाँ जाति बहुत है, ये इसलिए है कि यहाँ के लोगों ने एक तरह से अपने आप को राजनीतिक बंधुआ मजदूर बना लिया है। जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, लालू के डर से भाजपा और भाजपा के डर से लालू, इन्हीं चार विषयों पर उलझ के रह गए हैं। उनके अपने मुद्दे, अपने बच्चों की समस्याएं, अपने बच्चों का भविष्य, वो सब मुद्दा गौर हो गया है। इसलिए ये यात्रा है, इसलिए ये प्रयास है कि लोगों को जा जाकर ये बताया जाए कि मेरे भाई, जब तक तुम अपने और अपने बच्चों के लिए सजग नहीं होगे, उनके लिए वोट नहीं करोगे, तब तक वोट चाहे आप किसी को दे दें, आपका सुधार नहीं होने वाला है। देश की चाहे जितनी तरक्की हो जाए, आपके बच्चों को रोजगार नहीं मिलने वाला है। पाकिस्तान को चाहे आप कितना ही सबक सिखा दें, उससे आपकी स्थिति नहीं बदलने वाली है। और यही इस पूरे परिकल्पना के कोर में है।
ठीक है, पहले आज यहाँ आने के पहले खगड़िया में हम लोग हैं, करीब 170 किलोमीटर पटना से ईस्ट में। आ, आने के पहले तक और उसके पहले भी मेरा भी हमेशा से डाउट रहा है कि क्या ये कास्टलेस रिलीजन लेस सोसाइटी, ये पॉलिटिक्स की जो बात कर रहे हैं Prashant Kishor, ये क्या इसका कोई रिस्पॉन्स मिलेगा? लेकिन आज जो मैंने देखा, जो इंथुजियाज्म, जो रिस्पॉन्स है स्पेशली यंगस्टर्स में है कि ट्रैक्शन इसके लिए है, एक बहुत बड़ा वोट बैंक, वोट बैंक है कि नहीं पता नहीं, बट लोगों का काफ़ी क्यूरियोसिटी है, इंटरेस्ट है जो आप कर रहे हैं। क्वेश्चन ये है कि जब Prashant Kishor यहाँ से आगे निकल गए, फिर से तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार आ रहे हैं वोट मांगने के लिए वापस खगड़िया, क्या वो लोग आपका ये मैसेज याद रखेंगे या भूल के फिर उधर चले जाएंगे?
देखिए, दो बातें हैं। सबसे पहले तो ये मानना कि बिहार में हर व्यक्ति जाति पर वोट करता है, ये बहुत बड़ा एक मिसकंसेप्शन पूरे समाज में बना दिया गया है। बिहार पिछड़ा क्यों है? क्योंकि लोग यहाँ जाति पर वोट करते हैं। आप देश की पत्रकारिता करते हैं, आप मुझे बता दो गुजरात में क्या जाति नहीं है? क्या वहाँ जातियों का ध्यान नहीं रखा जाता है राजनीति करते समय? ये वोकालिगा और लिंगायत कर्नाटक में नहीं है, माला मडिगा <laughs> रेड्डी कम्मा आंध्रा में नहीं है, ये हर जगह है। लेकिन चूंकि हम लोग पीछे छूट गए हैं तो एक तरह से ये स्टिग्मेटाइज कर दिया गया। बिहार क्यों पिछड़ा है? तो नेता अपनी ही गलती तो मानते नहीं है। भाजपा वाले मोदी जी ये तो नहीं कहेंगे कि अपने दस साल के राज्य में अगर गुजरात में उन्होंने तरक्की की, बिहार में क्यों नहीं हुआ? अरे भाई, बिहार में तो बड़ी जाति है, जाति के आधार पर सब होता है। मेरा सिंपल सवाल यह है कि अगर आपको लगता है कि बिहार में सिर्फ जाति पर ही वोट पड़ता है, तो बिहार में मोदी जी को वोट कौन दे रहा है? मोदी जी के जाति का तो बिहार में कोई नहीं रहता है। तो ये कह देना कि बिहार में हर व्यक्ति सिर्फ जाति पर ही वोट करता है, ये बात सरे सिरे से गलत है। आप मुसलमान समाज को देख लीजिए, बिहार में करीब 18-19 परसेंट मुसलमान रहते हैं। वो पिछले 30-35 बरस से राजनीतिक बंधुआ मजदूर बनकर लालू जी को भाजपा के डर से वोट कर रहे हैं। लालू लालू जी के वो जाति के तो नहीं है।
नेशनली भी है।
नहीं, देखिए नेशनली क्या है, बंगाल में मुसलमानों ने कांग्रेस को वोट किया, फिर ममता को किया, कहीं लेफ्ट को भी करते हैं, लेकिन जिस तरह की बंधुआ मजदूरी मुसलमान बिहार में कर रहे हैं पिछले 30-35 साल से, उन्होंने लालू जी को छोड़कर किसी को वोट नहीं किया। और ये तब जब उनको पता है, समाज को पता है, आंकड़े गवाह हैं कि लालू जी की पार्टी ने उनके 30 साल के शासनकाल ने मुसलमानों के या उनके भले के लिए कुछ नहीं किया है। बिहार में आज आर्थिक सामाजिक नजरिए से दलितों के बाद सबसे ज्यादा गरीब, सबसे ज्यादा पिछड़े मुसलमान हैं। और ये तब हैं जबकि सिर्फ उन्हीं के कंधों पर, उनके वोट से, उनके बच्चों की ताकत से आरजेडी यहाँ पर एक सशक्त दल है। अगर मुसलमान जाति के आधार पर वोट करते, अगर वो मुसलमानों को वोट करते तो आरजेडी कहाँ रहती आज? तो ये कह देना कि बिहार में हर आदमी जाति पर वोट कर रहा है, ये बात नहीं। देखिए, जाति समाज की एक बड़ी सच्चाई है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जाति पर वोट नहीं पड़ता है, लेकिन सिर्फ जाति पर वोट नहीं पड़ता है। जाति समाज की एक बड़ी समाज सच्चाई है और समाज के हर पहलू की कुछ न कुछ भूमिका है वोटिंग पैटर्न में। बिहार में मेरा अपना जो आकलन है पिछले चार पांच दशकों से, खासकर दो उन्नीस सौ नब्बे के बाद से, सिर्फ और सिर्फ चार मुद्दे पर वोट, मेजॉरिटी लोग चार मुद्दे पर वोट करते हैं। पहला एक वर्ग है जो जातियों के आधार पर वोट करता है, दूसरा एक बल वर्ग है जो धर्म के आधार पर, चूंकि मंडल और कमंडल ये दोनों दौर 1990 से शुरू हुआ, तो जो लोग जाति से बच गए वो हिंदू मुसलमान बनकर वोट कर देते हैं। इन दोनों से जो बचा, तो ये वो दौर है जब लालू जी का लालू जी का एक नया राजनीतिक जो प्रादुर्भाव हुआ बिहार में, उसको समाज ने देखा, जिसको आगे चलकर बिहार में उसको जंगल राज बताया गया। तो जिस समाज के एक बड़े वर्ग ने उस जंगल राज को भोगा है, देखा है, उसको भुगता है, वो चाहे कुछ भी सहने को तैयार है, वापस से जंगल राज नहीं चाहता है, लालू जी का जंगल राज नहीं चाहता है। तो वो मजबूरी में मतलब लालू जी को वोट न देना पड़े या लालू जी वापस ना आ जाए, इस डर से जाकर भाजपा को वोट दे देता है या नीतीश कुमार को वोट देता है जब नीतीश भाजपा के साथ रहते हैं तो। और चौथा वर्ग है मुसलमानों का, जिसके सामने कोई विकल्प नहीं है, उसको अपनी सारी परेशानियों का एहसास है, लेकिन वो करे तो क्या करे, भाजपा को दे नहीं सकता है, तो मजबूरी में उसको लालटेन में जाकर किरासन तेल बल बनकर जलना है। इन चार विषयों में जो आधा जो दो विषय, अगर जाति और धर्म आप हटा भी दें, तो जो लोग भाजपा के डर से लालू और लालू के डर से भाजपा दे रहे हैं, उसकी संख्या बिहार में करीब करीब पचपन प्रतिशत है। पचपन प्रतिशत लोग ये मजबूरी में वोट कर रहे हैं। जैसे ही उनको एक बेहतर सशक्त विश्वसनीय विकल्प दिखेगा तो वो भाजपा और लालू दोनों को छोड़कर अपने और अपने बच्चों के भविष्य के लिए निश्चित तौर पर उनको छोड़ेंगे और नए विकल्प की ओर देखेंगे।
आप एक बिहार का राजनीतिक इतिहास देखें तो आप एक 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 नया एक मूवमेंट है। कभी भी हिस्ट्री में बिहार में किसी इंडिविजुअल ने कोई मूवमेंट लॉन्च नहीं किया। जयप्रकाश नारायण की भी कहें अगर स्टूडेंट्स मूवमेंट था, उनको इनवाइट किया गया था लीड करने के लिए, फिर नेशनली हुआ।
एक इंडिविजुअल ने कोई मूवमेंट लॉन्च नहीं किया आज तक बिहार में, जो आप कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, देखिए, पहली बात तो मैं इसको मूवमेंट कहता ही नहीं हूँ, मैं आंदोलन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा आंदोलन और क्रांति में कोई यकीन नहीं है। मैं अपने हर भाषण में कहता हूँ कि आंदोलन और क्रांति ये वो तेज हथियार हैं जिससे कि आप बड़े से बड़े वृक्ष को काट सकते हैं। आंदोलनों के जरिए, क्रांति के जरिए आप लोगों को सत्ता से हटा सकते हैं, एक नई व्यवस्था नहीं बना सकते हैं। अगर आप मानव सभ्यता के इतिहास को पढ़ेंगे दुनिया में, तो फ्रांस की क्रांति को अगर आप अपवाद के तौर पर हटा दें तो पिछले हजार साल के इतिहास में किसी आंदोलन और क्रांति से मानव सभ्यता के सृजन में कुछ बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन नहीं रहा है, उससे मानव सभ्यता का विकास नहीं हुआ। हाँ, आंदोलनों से आपने लोगों ने सत्ता से लोगों को हटाया है। जेपी का आंदोलन हुआ, उससे आपने इंदिरा जी को हटा दिया, लेकिन उससे नई व्यवस्था देश में नहीं बनी। अन्ना का आंदोलन हुआ, उससे Congress को हटाया, यूपीए की सरकार हट गई, लेकिन उससे नई व्यवस्था नहीं बनी। सृजन का एक अपना काल है ये, और उसकी एक अपनी गलत गति है। किसी चीज को बनाने की जो प्रक्रिया है वो लंबी है, it's a slow burn. जो कहते हैं ना, खाना जो है वो लकड़ी की आंच पे बनता है, धीमी आंच पे बनता है, धीमी आंच पे खाना बढ़िया बनता है। तो अगर आपको समाज में कुछ बनाना है तो आपको वो पेशेंस चाहिए। यही गांधीवाद भी है। अगर आप गांधी को बहुत गहराई से उनकी सोच को देखेंगे, गांधी जब लौट कर आए अफ्रीका से तो उन्होंने ये कहीं कभी नहीं कहा कि अंग्रेजों का को यहाँ से भगा दो, उनका शासन खत्म कर दो। उन्होंने कहा कि जो अंग्रेज कर रहे हैं उनको करने दीजिए, पहले आप सेल्फ रिलायंट बनिए, अपने में वो वर्चूज बिल्ड कीजिए, छुआछूत से अलग हटो, अपने कपड़े खुद बनाओ, सेल्फ डिपेंडेंट बनो। और जो उनका सत्याग्रह के बाद जो पहला आंदोलन हुआ नॉन कोऑपरेशन था, वो भी कि भाई मैं आपके साथ कोऑपरेट नहीं करूंगा, आप शासन करना है करो, मैं कोऑपरेट नहीं करूंगा आपके साथ। उसके बाद उसकी डिग्री उन्होंने चेंज की सिविल डिसोबीडियंस, कि अब मैं कोऑपरेट ही नहीं करूंगा, आपका अवहेलना भी करूंगा। फिर जाकर कहीं भारत छोड़ो आंदोलन जैसी बात हुई। तो ये गांधी की जो सोच है कि पहले उन्होंने समाज खुद को, जो उन्होंने अपनी जीवनी लिखी है एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, वो सिर्फ पढ़ के किताब से नहीं किया, जो आप, जो बात आपको सत्य लगती है उसको आप करके उन्होंने पहले अपने जीवन में उतारा, फिर उस लर्निंग को समाज को पास ऑन किया, समाज को उसके लिए तैयार किया। तो मैं यहाँ जो कर रहा हूँ कि जो मैंने 20 साल सीखा समझा है उसको मैं समाज में उतारने की कोशिश कर रहा हूँ, समाज ये समझे, और अगर समाज समझ लेगा उसके बाद बाकी सारी चीजें गौण हो जाएंगी। जाति, दल, समीकरण, नेता सब गौण है। जो आप इंथुजियाज्म की बात कर रहे हैं वो क्यों है? उसमें तो सारे जाति के लोग आ रहे हैं। हमारे पास तो यहाँ कोई दल नहीं है, संगठन नहीं है, हम लोगों, लोगों को मोबिलाइज नहीं कर रहे हैं। लोग क्यों आ रहे हैं? क्योंकि सही मायनों में उनकी जिंदगी जो है वहाँ पर, यहाँ पर त्रासद है। आप मुझे बताइए, आप किसी जाति के हैं, कौन नहीं चाहता है कि उसका बच्चा अच्छी जिंदगी बिताए? कौन नहीं चाहता है कि उसका जवान लड़का घर छोड़कर न जाए? कौन महिला नहीं चाहेगी कि उसका पति उसके साथ में रहे?
तो ये कोई ऐसी बात नहीं जो Prashant Kishor डिस्कवर कर रहे हैं। मैं तो जाकर सिर्फ उनको ये बता रहा हूं, भैया ये सब चीज चाहिए तो एक बार तुम देश की चिंता थोड़े दिन के लिए छोड़ दो, जाति की चिंता छोड़ दो, राज्य की चिंता छोड़ दो, एक बार पहले अपने बच्चों की चिंता कर लो। एक बार तुम अपने बच्चों की चिंता कर लोगे, अगर आपके बच्चे पढ़ लेंगे, आपके बच्चे को रोजगार मिल जाएगा, तो उसकी आपकी जिंदगी भी सुधरेगी। और जब आपके बच्चे मजबूत होंगे, आपके बच्चे रोजगार पाएंगे, तो उससे आप मजबूत होंगे, समाज मजबूत होगा, और जब बिहार मजबूत होगा तो उससे देश भी मजबूत होगा। अगर पूरा बिहार, कई लोग कहते हैं देश को, देश को मजबूत करने के लिए वोट दो, मैं रोज सामने से कह रहा हूं क्यों दो भाई? अगर तेरह करोड़ बिहार के लोग गरीब और अनपढ़ रहेंगे तो उससे तो देश कमजोर होता है। अगर बिहार में प्रति व्यक्ति आय पैंतीस हजार है और देश में प्रति व्यक्ति आय एक लाख पैंतीस हजार है, तो हम लोग तो देश को भी नीचे खींच रहे हैं। अगर बिहार में प्रति व्यक्ति आय दो लाख रुपए हो जाए तो उससे देश को भी फायदा है, देश को भी मजबूती है। तो इसलिए मैं लोगों को कह रहा हूं कि भाई तुम पहले अपनी चिंता करो, अपने बच्चों की चिंता करो। तुम्हारे बच्चे जब पढ़ लिख जाएंगे, जब उनको रोजगार मिल जाएगा, तो अपने आप समाज की, राज्य की और देश की चिंता अपने आप हो जाएगी।
मैं आपके साथ भीड़ में चलते चलते मैं कुछ लोगों से बात करता हूँ, उसमें बड़ा इंटरेस्टिंग एक आदमी ने कहा कि मैंने कहा ये अचानक तुम्हारे लिए क्या कर लेंगे, ऐसा क्या है तुम चल रहे हो? कहा कि उन्होंने प्रधानमंत्री बनाए हैं, कई मुख्यमंत्री बनाए हैं, तो यहाँ भी सब कुछ चेंज कर सकते हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि आप अच्छे भले आप prime minister, chief minister, top leaders के साथ घूमते थे, गुड लाइफ, ग्रेट करियर, अचानक आपको क्या हो गया कि आपने कहा कि नहीं अब छोड़ के मुझे अब गांव में इस तरह की जिंदगी है? किस मोमेंट पे आपने डिसाइड किया, कैसे?
नहीं देखिए, ये कोई ऐसा मोमेंट वाली बात नहीं है। कई लोगों को लगता है, जैसा आप भी कह रहे हैं, कि मैं जो पहले काम करता था और आज काम कर रहा हूं इसमें बहुत अलग है, ये बहुत उलट है। ऐसी बात नहीं है। पहली बात, मैं क्यों आया हूं बिहार में, जो बिहार की परिस्थिति है, मैं, मेरे बिहार की राजनीति में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं रही है। मैं तो पंद्रह में यहाँ आया था, चुनाव अभी जीतेंगे हारेंगे वो तो बात की बात है, पंद्रह में तो हम लोग चुनाव जीते हुए थे महागठबंधन में। उसकी पूरी योजना, उसका ग-, उसका घोषणा पत्र, उसकी प्रायोरिटी, सरकार का गठन, क्या काम करना, सब कुछ में मेरी बहुत भारी मेरा योग, मत, मेरी भागीदारी थी। लेकिन उससे तो बिहार नहीं सुधरा, सात निश्चय से तो बिहार नहीं सुधरा, महागठबंधन से बिहार नहीं सुधरा, बिहार विकास मिशन मैंने बनवाया उससे तो बिहार नहीं सुधरा। तो कहीं ना कहीं और बेहतर प्रयास करने की जरूरत है। और मुझे ऐसा लगता है कि बिहार जैसे राज्य को, राज्य में जहां ज्यादातर नेताओं ने, दलों ने जिस राज्य को एक तरह से न सुधरने मान वाला मानकर छोड़ दिया है, इस राज्य को सुधारने की जिम्मेवारी सिर्फ और सिर्फ बिहार के बच्चों की है। अगर हम लोग बिहार के होने के नाते हम लोग अपना राज्य नहीं सुधारेंगे तो दूसरे लोग तो यही कहेंगे अरे भाई ये तो ऐसा ही राज्य सुधर नहीं सकता है। तो मुझे ऐसा लगा कि अगर मेरे जैसे व्यक्ति की हिम्मत नहीं पड़ेगी तो बिहार में किसकी हिम्मत पड़ेगी। जहां तक काम का सवाल है तो काम तो मैं यही कर रहा था पहले। पहले दलों को, नेताओं को बता रहा था किस तरह से अपने संगठन को बेहतर बनाओ, किस तरह साथ में आओ, क्यों, कौन से मुद्दे पर चुनाव लड़ो, कैसे उस मुद्दे को लेकर घर घर जाओ, कैसे जनता को कन्विंस करो। सिर्फ मैंने उसका कैनवस बड़ा कर दिया है, जिसकी वजह से पत्रकारों को लग रहा है कि ये कोई बहुत बड़ा आमूलचूल परिवर्तन आ गया। पहले मैं दलों को, नेताओं को बता रहा था, अब मैं वही बात जनता को बता रहा हूं कि भाई तुम इस बात पर वोट करो। पहले मैं वो अपना जो वोट है इस तरह से आप संगठित हो, अपने बीच से लोगों को निकालो और उनकी मदद मैं करने को तैयार हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं पार्टी बनाऊंगा और तुम आओ उसमें शामिल हो। मैं कह रहा हूं आप पार्टी बनाओ, मैं आपकी मदद करता हूं। चुनाव हार, हारने के डर से घर पे मत बैठो, साधन पैसा नहीं है उसके लिए घर पे मत बैठो, ये जाति का जो बोगी खड़ा किया गया उसके डर से घर पे मत बैठो। अगर तुम में जज्बा है, सोच है, बिहार के लिए आप कुछ करना चाहते हो तो आप आओ, इस व्यवस्था से जुड़ो, हम आपकी मदद करेंगे। एक दूसरे की मदद करके हम लोग चुनाव भी जीतेंगे और एक नई व्यवस्था भी बना पाएंगे।
आपका जनता से बात करने का थोड़ा स्टाइल थोड़ा अलग तरह का है। बाकी लोग आते हैं, बाकी नेता वोट मांगते हैं, हमें वोट दीजिए, आप उनको डांटते हो, तुम ये करते हो, तुम इसलिए वोट देते हो, इसलिए देते हो, सुधरो। ये क्या इम्पैक्ट इसका अलग पड़ता होगा?
नहीं, देखिए, मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जितना आप मुझे जानते हैं कि किसी एक दिन सुबह उठे और इमोशनल होकर आकर ये निर्णय ले लिया कि अब बिहार में ये काम करना है। अगर मैं यहाँ आया हूँ तो समाज को हर पहलू से समझने का, जो भी भगवान ने शक्ति बुद्धि दी है, हर पहलू से समझने का प्रयास किया है। और वो सब समझने बूझने के बाद जो मैंने यहाँ पर कम्युनिकेशन अपना बनाया है कि मुझे बात क्या कहनी है, ये सब सोचने समझने के बाद बनाया है। और बात मुझे ये कहनी है कि भाई मैं आकर, जैसा आप कह रहे हैं, मैं ठीक कह रहे हैं कि मैं आके ये नहीं कहता हूँ आप जनता जनता जनार्दन हैं, हमको आशीर्वाद दीजिए, हमको वोट दीजिए, मैं आप जीत के आऊँगा तो मैं आपका ये काम कर दूंगा, क्योंकि ये सारी बात तो जनता पिछले साठ बरस से सुन सुन ही रही है। उसने इंदिरा गांधी से सुना, उन हम लोगों ने राजीव गांधी से सुना, हम लोगों ने समाजवादियों से सुना, हम लोगों ने लालू नीतीश से सुना, और पिछले दस साल से मोदी जी से भी सुन रहे हैं। बिहार की स्थिति तो नहीं बदली, बिहार के बच्चों का पलायन तो नहीं रुका, हम लोग की गरीबी एक पायदान भी हम लोग अट्ठाईस से बढ़ के सत्ताईस भी नहीं हुए। तो कहीं ना कहीं एक नए प्रयास, एक नए संवाद और एक नए विश्वास की जरूरत है, और इसीलिए ये कहा जा रहा है। और ये मैं बात क्यों कह पा रहा हूँ, ये बात मैं इसलिए कह पा रहा हूँ कि मैं इनका अपना हूँ। आप अपने घर में अपने माँ बाप को थोड़े कड़े शब्द में भी बोल सकते हैं, माँ बाप अपने बच्चों को डांट सकते हैं, क्योंकि उनको मालूम है एक दूसरे को कि नहीं ये हमारा हितैषी है। तो बिहार के लोग ये समझ रहे हैं कि ये लड़का आकर बोल रहा है लेकिन ये हमारा अपना है। मैं ये बात जाकर आंध्र में नहीं कह सकता हूँ, इस भाषा का इस्तेमाल मैं बंगाल में नहीं कर सकता हूँ, बिहार में कर रहा हूँ, क्योंकि ये मेरे अपने हैं। और मैं उनको बता रहा हूँ कि तुम नींद से जगो, ये जाति और धर्म के नशे से बाहर निकलो, तभी तुम्हारे बच्चों का भला होगा। दूसरी बात, मैं जो कह रहा हूं ये सत्य है।
तो सुनने के बाद लोगों को बात तो बहुत कड़वी लगती है, लेकिन सुनने के बाद लोग ये कहते हैं जब निकलते हैं सुनने के बाद कि नहीं बात तो ठीक ही कह रहे हैं, गलती तो हो ही रही है। तो मैं उसको पहले जो आदमी एक तरह से सोया हुआ है उसको मैं हिलाकर ही तो उठाऊंगा। एक बार जब वो उठ जाएगा, सजग हो जाएगा, तो फिर वो अपनी चिंता खुद कर पाएगा।
ये जो नया एक अयोध्या मंदिर के बाद जो एक पूरा एक देश में लहर टाइप की चली हुई, कितना बड़ा चैलेंज है आपके लिए या बाकी अपोजिशन के लिए भी?
कोई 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 चैलेंज नहीं है हम लोग के लिए, तो सब चैलेंज है, क्योंकि पिछले तीस साल से बिहार के लोगों के नसों में मंडल का ना, का नशा, जाति का नशा, धर्म का नशा, कमंडल का नशा, ये तो उनके नसों में डाला ही जा रहा है। लेकिन मैं ये कड़वी बात कह के उसके नस से वो खून निकाल रहा हूँ, जो गंदा घुसा दिया गया है उसको निकालने का प्रयास कर रहा हूँ। और इसका कोई असर मुझे कम से कम इस अभियान के दौरान नहीं दिखा। किसी ने नहीं कहा कि मैं तो रोज बोल रहा हूँ, मैं तो ये सामने से कह रहा हूँ कि भाई तुमने वोट दिया है मंदिर बनाने के लिए तो मंदिर तो बन गया, अब एक बार वोट अपने बच्चों के रोजगार के लिए दे दो ताकि तुम्हारे बच्चों को रोजगार भी मिल जाए। मैं ये कहाँ कह रहा हूँ कि मंदिर बने कि ना बने, मैं ये कह रहा हूँ कि भाई तुमने पिछले बीस साल में मंदिर के नाम पे वोट दिया तो मंदिर तो बन गया, अब तुम अपने बच्चों के रोजगार के लिए वोट दे दो एक बार। तुमने मंडल के नाम पर, जाति के नाम पर वोट दिया, तुम्हारे बच्चों को आरक्षण मिल गया, लेकिन उससे तो आपकी जीवन नहीं, उसका जीवन नहीं सुधरा। तो अब एक बार अपने बच्चों के रोजगार के लिए, उसके पढ़ाई के लिए, अपने खेती के आम, में आमदनी हो, इसके लिए वोट दे दो, तो जैसे मंदिर बना, जैसे मंडल लागू हुआ, वैसे तुम्हारे बच्चों को रोजगार भी मिल जाएगा। ये तो सिंपल कॉमन सेंस की बात है जो मैं लोगों को बता रहा हूँ।
अच्छा, आप पहले भी जब ThePrint से लास्ट टाइम आप shekhar gupta जी के साथ आप आपका डिक्लेयर कर रहे थे ऑफ the कफ, उसमें आपने कहा था, उसके बाद भी आप कहते रहे कि ये जो 80 परसेंट एटी वन परसेंट हिंदूज की जो बात होती है कि एज हिंदूज वोट करते हैं नहीं देते हैं, नहीं तो बीजेपी को कितना वोट आ चुका होता। एक प्यू रिसर्च सेंटर का एक स्टडी है 2020-21 में, वो प्यू रिसर्च सेंटर ये कहते हैं कि 64 परसेंट इंडियंस जो हैं वो कहते हैं कि जब आप हिंदू हो तभी आप ट्रूली इंडियन हो।
किसका? अच्छा,
अब अगर इस तरह का माइंडसेट हो तो फिर एक जिस राजनीति की आप, आप बात कर रहे हैं वो कितना बढ़ेगा?
नहीं देखिए, प्यू रिसर्च सेंटर ने क्या कहा, क्या डेटा है, उसकी वैलिडिटी क्या है, लेकिन मान लीजिए बहस के लिए कि एक बार को उस आंकड़े को सही मान भी लिया जाए तो बिहार देश में अस्सी परसेंट हिंदू है। उसमें अगर प्यू रिसर्च सेंटर ये कह रहा है कि चौंसठ परसेंट लोग मानते हैं कि अगर आप भारतीय हैं, आप हिंदू हैं तो आप भारतीय हैं, लेकिन उसमें से वोट भाजपा को तो पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा लोग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि भाजपा को दो हज़ार चौदह में इकतीस परसेंट वोट आया, दो हज़ार उन्नीस में अड़तीस परसेंट वोट आया। तो अगर अस्सी परसेंट हिंदुओं के रहने के बावजूद भाजपा को सिर्फ इकतीस परसेंट वोट आया, तो इसका मतलब है कि करीब करीब चालीस परसेंट हिंदुओं ने भाजपा को वोट किया दो हज़ार चौदह में, और करीब करीब सैंतालीस परसेंट हिंदुओं ने वोट किया उनको दो हज़ार उन्नीस में।
लेकिन आज भी आधे से ज्यादा हिंदू, डिस्पाइट राम मंदिर, despite Sangh, despite Modi, despite all polarisation so called, इन सब के बावजूद आधे से ज्यादा हिंदू आज भी देश में भाजपा को वोट नहीं करते। क्योंकि इसलिए नहीं कि वो हिंदू हैं या मुसलमान हैं, क्योंकि वो भाजपा, मेरी अपनी समझ है, क्योंकि वो भाजपा के विचारधारा से उनका इत्तेफाक नहीं है। भाई गांधी भी तो हिंदू थे, वो तो भाजपा की विचारधारा के नहीं थे। अंबेडकर भी तो हिंदू थे, तो जितने उनके मानने वाले अंबेडकराइट हैं वो तो भाजपा की विचारधारा को नहीं मानते हैं। लोहिया और जयप्रकाश भी तो हिंदू थे, जो सोशलिस्ट विचारधारा को उनके उनके फॉलोवर हैं वो तो भाजपा को नहीं मानते हैं। तो और जो कम्युनिस्ट विचारधारा के मानने वाले लोग हैं वो भी तो हिंदू हैं, वो भी भाजपा की विचारधारा को नहीं मानते। मेरा ऐसा मानना है कि हिंदू समाज में कई विचारधारा के मानने वाले लोग हैं, उसमें एक प्रीडोमिनेंट विचारधारा भाजपा की भी है। करीब करीब आधा, आधे से थोड़ा कम हिंदू उस विचारधारा को मान रहा है, जिसका फायदा भाजपा को उनकी उनको राजनीतिक तौर पर मिल रहा है। लेकिन जो आधे से करीब करीब आधे से ज्यादा थोड़े हिंदू जो भाजपा को वोट नहीं कर रहे हैं, वो इन चार विचारधाराओं के मानने वाले प्रीडोमिनेंटली लोग हैं। तो राजनीतिक तौर पर अगर कोई भाजपा से लड़ना चाहता है, उनके सामने चुनौती देना चाहता है, तो सिंपल फॉर्मूला है, इन चार विचारधारा के मानने वाले लोगों को अगर आप देश में जो माइनॉरिटी जिसको कहते हैं उसके साथ जोड़ दें तो आपका डिनोमिनेटर आज भी साठ परसेंट बासठ परसेंट का होता है। जो लोग कहते हैं भाजपा को अड़तीस मिला और विपक्षी दलों को बासठ मिला, अगर उसको विचारधारा के आधार पर आप देखें तो ये बासठ परसेंट लोग कौन हैं? ये चार विचारधारा के मानने वाले हिंदू हैं, जो हिंदू गांधी को मानते हैं, अंबेडकर को मानते हैं, सोशलिज्म को मानते हैं और कम्युनिस्ट को मानते हैं, वो भाजपा को वोट नहीं करते हैं। और 18 से 20 परसेंट जो माइनॉरिटी है वो भाजपा को वोट नहीं करता है। यही कुल मिलाकर साठ बासठ परसेंट होता है। तो अगर कोई प्रयास अगर आप भाजपा से राजनीतिक तौर पर लड़ना चाहते हैं तो वो प्रयास इसी के इर्द गिर्द होना चाहिए कि कैसे इन चार विचारधारा को मानने वाले लोगों को एक साथ लाया जाए और उनको माइनॉरिटी के साथ जोड़ा जाए। अगर आप उनको साथ में जोड़ देंगे तो आप आगे काम आपका आसान हो जाएगा।
अगर ये इंडिया अलायंस आपको लगता है अगर हो जाता तो बीजेपी को टक्कर दे सकते थे या 24 डन डील था ये?
नहीं, देखिए मैं फिर वही बात कह रहा हूं कि इंडिया क्या है, इंडिया अलायंस क्या है, ये सिर्फ 10-12 अलग अलग राजनीतिक नेताओं और दलों का एक साथ मंच पर आने से उससे उनकी अपनी अपनी ताकत तो है, लेकिन उनके बीच की सिनर्जी तो कुछ है नहीं, कोई कॉमन नैरेटिव है नहीं, कोई कॉमन एजेंडा है नहीं, कोई कॉमन प्रयास भी नहीं है। तो उन सिर्फ नेताओं के एक कमरे में साथ आकर बैठ लेने से, उनके साथ में बैठ के चाय पीने से, उनके एक साथ में बैठ के संवाददाता सम्मेलन करने से तो फायदा होगा नहीं।
ममता बनर्जी की ताकत बंगाल में है, लेकिन उस ताकत का फायदा तेजस्वी यादव को या इंडिया अलायंस को बिहार में कैसे मिलेगा? या जो ताकत मान लीजिए कि यहाँ लालू यादव की है, उस ताकत का फायदा अखिलेश को यूपी में कैसे मिलेगा? जब तक आप वो चैनल नहीं बनाओगे तब तक साथ में आने का कोई बहुत बड़ा फायदा नहीं होने वाला है।
आपको भी लगता है ट्वेंटी फोर डन डील है?
नहीं, देखो डन डील तो लोकतंत्र में कभी कोई कह नहीं सकता है, लेकिन अगर आज चुनाव हो जाए तो जो अभी तक दिख रहा है उसके हिसाब से मुझे लगता है कि भाजपा एनडीए गठबंधन को बड़ी बढ़त आज के तारीख में है। डन डील तो आप खुद पत्रकार हैं, किसको पता है दो महीनों में क्या हो जाए कोई जानता नहीं, लेकिन अगर आज चुनाव हो तो भाजपा एनडीए को बहुत बड़ी बढ़त देश के स्तर पर दिख रही है।
ये अड़तीस परसेंट जो भाजपा को मिलती है उसमें आपको क्या लगता है मोदी का कितना है और भाजपा का कितना है? कि अगर पीएम मोदी आगे नहीं हो, ट्वेंटी नाइन हो, थर्टी फोर हो, तब भाजपा कितना श्रिंक करेगी या आगे बढ़ेगी?
नहीं, देखिए ये डेल्टा एकदम फिक्स करना कि मोदी न हो तो कितना वोट कम हो जाएगा, ये तो बहुत मुश्किल का
क्योंकि अपोजिशन देख रही है कि पोस्ट मोदी शायद इनका कुछ हो, जो एटलीस्ट Congress का जो देख रहे हैं,
नहीं, ये तो देखिए जितने ये मतलब लेजी ऑपोजिशन वाले मैं कहूँगा जितने लीडर हैं बैठे हुए हैं सोए हुए हैं कि अच्छा मोदी को तो नहीं हरा पाया, मोदी के बाद देखेंगे, इसका कोई मायने नहीं है। जहां तक आपने कहा कि मतलब भाजपा मोदी अगर न रहे तो कितना वोट मिलेगा, मुझे लगता है कि भाजपा की जो पूरी जो, जो उनको अड़तीस चालीस परसेंट वोट अभी मिल रहा है वो इसलिए मिल रहा है कि उन्होंने एक चार स्तरीय, मैंने पहले भी बताया है, चार स्तरीय उनका सपोर्ट बेस है। एक तो एक विचारधारा आधारित हिंदुत्व का वोट है, दूसरा मोदी जी ने उसमें एक जो नया लीवर जोड़ा राष्ट्रवाद का, नियो राष्ट्र राष्ट्रवाद, भारत, भारत विश्वगुरु, भारत की विश्व में प्रतिष्ठा। तीसरा लाभार्थी, वेलफेयर को डायरेक्ट बेनिफिशरी से जोड़ना और ये कहना कि भाई ये चीज़ मोदी जी की वजह से मिल रही है। शौचालय पहले भी बनते थे, अब शौचालय मोदी जी बनवा रहे हैं। लोगों को अनाज पहले भी मिलता था, अब अनाज मोदी जी उनको दे रहे हैं। बिजली पहले भी आती थी, अब बिजली मोदी जी दे रहे हैं। बैंक अकाउंट पहले भी लोग खोलते थे, अब बैंक अकाउंट मोदी जी खोल रहे हैं। और चौथा जो उनका इलेक्टोरल और फाइनेंशियल मसल पावर है ग्राउंड पे, इन चारों चीज़ों को अगर आप जोड़ दें तो हिंदुत्व, राष्ट्रवाद, लाभार्थी और राजनीतिक आर्थिक उनकी जो ताकत है, और इन चारों चीज को बाइंड कौन करता है, वो है मोदी, ब्रांड मोदी। इसलिए मोदी जी का बहुत महत्व है। जो हिंदुत्व के विचारधारा को मानने वाला है उसको लगता है कि मोदी जी ने हमें वो ताकत, वो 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 प्रतिष्ठा दी, जिसमें वो अपॉर्चुनिटी दी कि हम as a Hindu I feel emboldened. जो राष्ट्रवाद की वजह से वोट दे रहा है वो भी मोदी को कह रहा है कि ये मोदी आए तब पहली बार राष्ट्रवाद की बात इतने बड़े स्तर पे शुरू हुई। लाभार्थी जो है वो कह रहा है भाई सरकारें तो पहले भी थी लेकिन मोदी जी आए तो डायरेक्ट हमारा अकाउंट खुला, इसमें पैसा आ रहा है। और जो राजनीतिक व्यवस्था की बात है वो लोग भी बताते हैं, उनको लगता है कि भाई मोदी हैं तो भाजपा बड़ी मजबूती से लड़ती है, उनके पास ज़्यादा साधन है, व्यवस्था है। वाजपेयी जी इतनी मेहनत, इतने मतलब हर चुनाव में इतनी मेहनत, इतनी ताकत नहीं करते थे वाजपेयी आडवाणी के एरा में। तो इन चारों वर जो चार जो सपोर्ट पिलर हैं, मेन सपोर्ट पिलर, उन चारों को अपने अपने वजह से मोदी उसके पीछे फैक्टर दिखते हैं, इसलिए मोदी इतना बड़ा ब्रांड है।
और जब वो नहीं हो तो?
नहीं हो तो भी कोई बहुत बड़ा फैक्ट नहीं पड़ेगा। अगर ये चारों पिलर बने रहेंगे तो कोई ना कोई दूसरा फेस आ जाएगा और फिर उसके इर्द गिर्द ये कहानी बन जाएगी। बेस तो यही चार है।
आपने कांग्रेस को जो छः सौ स्लाइड हम लोग कहा गया था, लंबा चौड़ा प्रेजेंटेशन कैसे रिवाइव करोगे, अब दिखता है शायद एक आध दो आपका एडॉप्ट कर लिया है। राहुल बाहर जाके यात्रा करने लगे, प्रेसिडेंट पार्टी का अलग हो गया, मैसेंजर अलग हो गया, जैसे आप कहते हो मैसेज मैसेंजर का भी कहते हैं आप, वो सारा अलग हो। लगता है कि आपके डॉक्यूमेंट से कुछ तो उन्होंने उठाया लेकिन पूरा लिया नहीं है अभी तक।
मतलब देखो, मेडिसिन में कहा जाता है कि अगर आप आधी दवा लोगे तो ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि रोग तो सुधरेगा नहीं, उस दवा से रेजिस्टेंस अलग हो जाएगा। तो आ, मेरा जो उनको सुझाव था वो पहले 600 स्लाइड का था या 300 स्लाइड का था, वो महत्वपूर्ण नहीं है। वो कभी मैंने कांग्रेस को ये सुझाव नहीं दिया कि अगला चुनाव आप कैसे जीतेंगे। मेरा अपना आकलन है, सही है गलत है वो अलग बात है कि कांग्रेस में की जो ताकत में जो गिरावट आई है वो सिर्फ एक कोई राहुल गांधी के वजह से, एक इलेक्शन की वजह से नहीं है। ये गिरावट 1985 से लगातार आ रही है कांग्रेस में। कई लोगों को लगता है अरे कांग्रेस तो 2014 में चुनाव हारी है, नहीं, ऐसी बात नहीं है। कांग्रेस 1985 के बाद इस देश में कभी चुनाव नहीं जीत कर आई है। ये लोगों का भ्रम है। भाई लोग कहते हैं उन्नीस सौ नवासी में कांग्रेस हार गई, राजीव गांधी को किस कांग्रेस को बीपी सिंह ने हरा दिया। उस हारी हुई कांग्रेस को 1989 में एक सांसद आए थे। लोग ये कहते हैं सोनिया गांधी ने कांग्रेस को रिवाइव करके जिता दिया 2004 में। 2004 में कांग्रेस के 142 सांसद आए थे। तो कांग्रेस एज ए पार्टी का तो लगातार गिरावट बना हुआ है। अगर आप पिछले उन्नीस सौ नवासी के बाद, मतलब 90 से आप जोड़ लीजिए तो करीब करीब 32-33 साल हो गए। अगर 33 सालों में आप जीत नहीं पाए हैं तो इसकी आपको ये समझना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं कांग्रेस की व्यवस्था में एक स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। The way they organize themselves, the way party functions, the way they communicate with people, the way they fight elections, इन सारी चीज़ों को जब तक वो बेहतर नहीं बनाएंगे तब तक उनको कोई लंबी सफलता, बड़ी सफलता मिलना मुश्किल लगता है। अब इसके लिए वो तैयार हैं नहीं है, कोई एक पीस उठाया उसको कर लिया तो उसका कोई फायदा बहुत होगा नहीं। जैसे मैं जो सजा सजेस्ट कर रहा था उसको उन्होंने माना और कहा कि भाई आप इसको आके कीजिए, आप हो जाइए इंचार्ज हमारे, आप हमारा इलेक्शन कर दीजिए। और करने के लिए उन्होंने क्या कहा कि ई ए जी हम बनाते हैं, एम्पावर्ड एक्शन ग्रुप, आप उसके हेड हो जाइए और आप हम लोग की मदद कीजिए, जिताइए। मैंने मना किया, क्यों? क्योंकि ई ए जी करके कोई व्यवस्था कांग्रेस के संविधान में, कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी कोई बॉडी है ही नहीं। कांग्रेस के संविधान में कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी है, बोर्ड है, कांग्रेस के संविधान में सीडब्ल्यूसी है।
तो आप पार्लियामेंट्री पार्टी को नहीं रिवाइव, पार्लियामेंट्री बोर्ड को नहीं रिवाइव कर रहे हो, आप सीडब्ल्यूसी को इंस्टीट्यूशनलाइज नहीं कर रहे हो डिसीजन मेकिंग को, और एक एडहॉक बॉडी बना रहे हैं कि ईएजी बनेगा और Prashant Kishor आए और तुरंत फुरत हमारा सब कुछ ठीक कर दे, तो ये तो संभव ही नहीं है। और आपके दर्शकों को ध्यान दिला दूं कि ईएजी तो बना, हम नहीं गए, लेकिन कांग्रेस ने ईएजी बनाया, आठ सदस्यीय वो कमेटी बनी हुई है। आप खुद पत्रकार हैं इतने बड़े, आपको आज तक पता चला कि वो ईएजी जो बनी है वो क्या कर रही है कांग्रेस में? कुछ नहीं कर रही है। तो मैंने जो कांग्रेस को उस समय प्रस्ताव नकारा, मुझे अब लगता है कि बिल्कुल सही था। अगर मैं भी उस ईएजी में होता तो भी मैं कुछ नहीं कर पाता।
मतलब आप your reputation would have taken it actually.
Reputation की सिर्फ बात नहीं है। देखिए, जहाँ देश की, लोकतंत्र की, कांग्रेस जैसे बड़े संगठन की बात है तो मैं उसमें बहुत अदना आदमी हूँ। मेरे मेरे रेपुटेशन से कुछ बनना बिगड़ना नहीं है, लेकिन मैं कुछ कर नहीं पाता वो मतलब। और मेरा ये अनुभव यूपी में रहा है उनके साथ, इसीलिए मैं कांग्रेस के साथ जुड़ने में, उनके साथ काम करने में बड़ा संभलता हूँ या डरता हूँ।
यूपी में प्रियंका गांधी को चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट बनाना चाहते थे, सही है क्या?
नहीं, सिर्फ प्रियंका गांधी को, ये ये बात तो सही है, लेकिन सिर्फ प्रियंका गांधी को सीएम फेस नहीं बनाना चाहते थे, उसके पीछे एक पूरी लंबी सोच थी। मैंने तीन महीने यूपी में अध्ययन करा के एक व्यवस्था, एक एक परिकल्पना बनाई थी, और तब प्रियंका गांधी राजनीति में थी नहीं, तो एक मेरे दिमाग में वो सोच थी कि किस तरह से उनको लाया जाए, किस भूमिका में लाया जाए, किस तरह से जनता के बीच में ले जाया जाए। और तब मेरा वो आकलन ये भी था कि समाजवादी पार्टी, जो उस समय मेरा बाद में आगे चल के सही साबित हुआ कि समाजवादी पार्टी में I could see कि there was a serious discontent between the father and son, तो और बसपा एक तरह से अब डिक्लाइन में जा रही थी। तो मुझे ऐसा लगा कि उस समय कि अगर वो सब नीचे ग्रास रूट से समझ बूझ के ये बनाया कि अगर इनको लेकर आएंगे और कांग्रेस के साथ हम लोग संघर्ष करें, आगे बढ़े, तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी वहाँ थी और उस पर कांग्रेस की सहमति भी बनी। अगर आप देखो, पहला जो कैंपेन लॉन्च हुआ उसका स्लोगन था सत्ताईस साल यूपी बेहाल। सत्ताईस साल में कौन कौन भाजपा यूपी को रूल किया था उससे पहले? भाजपा, बसपा और सपा। तो इस पर तो कांग्रेस लीडरशिप की सहमति थी कि भाई जब कांग्रेस का राज खत्म हुआ उसके बाद से यूपी की हालत खराब है। लेकिन जैसे ही उस कैंपेन को तीन चार महीने किया गया और नीचे से थोड़ी कांग्रेस को गर्माहट, थोड़ा अच्छा फील होने लगा कि अरे ये तो कांग्रेस रिवाइव हो रही है, तो जो होता है कि they immediately jumped and got into alliance Sapa के साथ। और उस समय सपा चूंकि जमीन पर थी तो उनको लगा ये तो कांग्रेस रिवाइव हो जाएगी तो हम लोग को बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो सामान्य समय में जब सपा कांग्रेस को पच्चीस तीस सीट भी नहीं देती है, दो हज़ार सत्रह के चुनाव में लोगों ने ध्यान नहीं दिया, सपा ने एक सौ दस सीट दिया कांग्रेस को, हाँ, बाद में रोड़ा भले, लेकिन उस समय एक सौ दस क्यों दिया?
जो बाद में रो रही थी कि
इसलिए कि जो शुरुआती छह महीने काम हुए तो थोड़ी सुगबुगाहट जमीन पर शुरू हो गई।
Congress को उस समय अब मेहनत करने के बजाय इनको लगा कि अब सुखघाट हो गई, जब सपा वाले 110 दे ही रहे तो इनके साथ लड़के जीत ले बिना मेहनत किए हुए। और फिर उन्होंने प्रियंका का लॉन्च, मतलब उससे उस बात से एग्री नहीं कि उससे पीछे हट गए। अब हम लोग के जैसे लोगों की मुसीबत ये थी कि अब चुनाव के तीन महीने पहले अगर आप बैक ट्रैक कर जाएंगे तो हमारे पास ये विकल्प नहीं था कि मैं छोड़कर निकल जाऊं।
ये दो बार आपके, आप यूपी में आपने इतनी मेहनत की, यहाँ आपने इनको एक रिवाइवल प्लान दिया पूरी पार्टी को। कॉपीराइट पेटेंट की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं, वो इम्प्लीमेंट कर भी रहे हैं, आपको कोई क्रेडिट भी नहीं मिल रहा है। लेकिन ये पूरे
मुझे मैं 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 ये काम क्रेडिट के लिए नहीं करता हूँ। अगर मैं आप मेरा ये मानना, देखिए सिर्फ आइडिया देने से कुछ नहीं हो सकता है। वो आइडिया को जमीन पर उतारने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए जो ईमानदारी, जो प्रयास, जिस प्रयास की जरूरत है वो महत्वपूर्ण है। कोई कहे भाई बिहार के गांव-गांव में आप घूमिए और घूमकर लोगों को जगाइए तो आइडिया ठीक है, लेकिन उसको करने की व्यवस्था, उसको करने की जो दृढ़ करने के पीछे जो दृढ़ संकल्प की जरूरत है उसकी भी तो जरूरत है। तो मैंने उनको आइडिया दे दिया, कोई कॉपीराइट नहीं है, उनको क्या पूरे देश के सामने वो आइडिया है, जिसको मन है वो कॉपी पेस्ट करके उसको कर ले, लेकिन करना तो आपको पड़ेगा, मैं तो सिर्फ सलाह दे सकता हूँ। तो अगर आपको करने नहीं आता है तो सिर्फ आइडिया लेकर आप क्या करेंगे? आप लाइब्रेरी में चले जाइए, सारे किताब वहां लाइब्रेरी में है, लेकिन अगर आप उस उसी लाइब्रेरी में पढ़ने वाला कोई व्यक्ति नब्बे परसेंट भी नंबर लाता है, उसी लाइब्रेरी में बैठने वाला आदमी कोई फेल भी करता है। तो सिर्फ किताब होने से आप थोड़ी ज्ञानी हो जाइएगा, किताब को पढ़ना पड़ेगा, पढ़कर उसको समझना पड़ेगा और समझकर फिर जब परीक्षा है तो लिखना पड़ेगा।
अच्छा, हमें कहा जाता है कांग्रेस के नेताओं द्वारा कि प्रियंका गांधी आपकी एज ए पोल स्ट्रेटेजी बहुत बड़ी फैन रही है।
नहीं, ये देखिए फैन फैन तो कोई नहीं होता है।
लीडरशिप
फैन क्या होगा, वो लोग बहुत बड़े लोग हैं, हम लोग साधारण लोग हैं। हमारी क्या विसात है कि प्रियंका गांधी हमारी फैन होंगी। हम लोग बहुत साधारण परिवार से आते हैं। मैंने ये पहले घटना भी बताई है, जब मेरे पिताजी यहाँ पर बक्सर में चीफ मेडिकल अफसर थे, तब राजीव गांधी मतलब प्रियंका जी के फादर प्राइम मिनिस्टर थे, और तब दो, दो उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी आए थे वहाँ प्रचार करने कांग्रेस का। तो मैं सातवें आठवें क्लास में पढ़ता था। तो हम लोग की इतनी इच्छा थी कि भाई प्रधानमंत्री कैसे होते हैं देखने जाने के लिए, तो इतनी सिक्योरिटी उस समय थी प्राइम मिनिस्टर की होती ही है, तो आप नज़दीक से तो जाके देख नहीं सकते थे। चूँकि मेरे पिताजी वहाँ चीफ मेडिकल अफसर थे, तो हम लोग एम्बुलेंस में बैठ के गए थे, क्योंकि एम्बुलेंस को अलाउ किया गया, अलाउ होता था कि वो स्टेज के नज़दीक पहुँच सकती है गाड़ी मेडिकल नीड के हिसाब से। तो हम लोग एम्बुलेंस में बैठकर देख रहे हैं कि ये प्रधानमंत्री इस तरह से लोग आते हैं, ये इस तरह दिखते हैं, इस तरह से ये लोग आते जाते हैं। उस स्थिति से उठकर मैं जहाँ पर हूँ, मैं ये कभी नहीं कहूँगा कि वो उनके बच्चे हमारे फ़ैन हैं। हम बराबरी पर, हाँ ये ज़रूर है कि मैं बैठ के बात करता हूँ तो बराबरी पर ही करता हूँ, मतलब मतलब मैं बराबरी बात करता हूँ।
अप्रिसिएट करते हैं, फैन मतलब अप्रिसिएट करते हैं आपके
मैं कभी किसी के सबसर्विएंट होकर मैंने काम किया नहीं है और आगे करूँगा भी नहीं, वो, वो उनको भी मालूम है।
वो वो बराबरी का उनको अगर रिस्पेक्ट वो दे रहे हैं तो मैं भी उतना रिस्पेक्ट उनको देता हूँ। लेकिन मेरे मन में कभी इस तरह की गलतफहमी नहीं रहती है कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ। मुझे मालूम है कि मैं साधारण परिवार से आता हूँ और मुझे अपनी जगह बनाने के लिए उतनी ज़्यादा मेहनत और करनी पड़ेगी दूसरे के मुकाबले, तभी मेरी जगह बन पाएगी।
आप अपने परिवार की बात की, थोड़ा इसके बारे में मुझे बताइए, मतलब कैसे आपको आइडिया है कि poll consultancy में घुसेंगे, पोल स्ट्रेटजीस्ट बने, तो मतलब
नहीं नहीं, कोई ये कोई बिल्कुल गलत बात है कि मेरे को कोई आइडिया या कि मैं ये poll consultancy करके तो कोई चीज़ ही नहीं होती है, भारत में तो कभी रही नहीं है। हम लोग तो अपना पढ़ाई लिखाई करके नौकरी करना और अपना जीवन व्यवस्थित तरीके से चलाना उसी फील्ड में रहे हैं। अब संजोग से मुलाकात उसी परिप्रेक्ष्य में मोदी जी से हुई, गुजरात में कुपोषण पर काम करने के संदर्भ में बात हुई और आए भी वही काम करने छोड़कर।
मोदी,
अब साथ में रहते रहते एक नियति भी चीज़ है ऊपर वाला, हम लोग तो क्या निमित्त मात्र हैं, अगर आपके ऊपर लिखा हुआ है भगवान ने कि ये इस रास्ते पे चलना है तो वही हो जाता है। आए थे तो काम वही करने और धीरे धीरे इस इस लाइन में आ गए। और ऐसा मैं नहीं कह सकता हूँ कि हमने कोई सोचा था या मेरी कोई ऐसी बड़ी सोच थी कि मैं राजनीति में कुछ कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है। ये तो समय है, धारा में बस समय के साथ चले हैं, जो होता गया वो करते गए। और अभी अब जब आप पीछे देखते हैं कि अच्छा दस साल में आपने कुछ बड़ा अच्छा कर लिया है, ऐसी बात नहीं है कि उस दस साल पहले अगर आप मेरे से पूछते तो मुझे थोड़ी जानकारी होती, मुझे कोई जानकारी नहीं।
मैं बस आपसे बस लास्ट दो तीन क्वेश्चन Jan Suraaj अभियान के बारे में पूछूंगा। उसके पहले एक लास्ट नेशनल परिप्रेक्ष्य में क्वेश्चन, 24 के बाद अब इंडियन पॉलिटिक्स को किस तरफ जाता हुआ देख रहे हैं? अपोजिशन पूरा स्प्लिट है, पार्टी धीरे धीरे इरोड हो रहा है उनका बेस, Congress स्ट्रेंथन नहीं हो रही है, किस तरफ जा रहा है भारतीय?
अब डिपेंड करता है कि फाइनल नंबर्स क्या आते हैं, लेकिन अगर Congress अपने 2019 के परफॉर्मेंस में कुछ मटेरियल डिफरेंस Congress के स्थिति में नहीं आएगी, गुड और बैड, तो स्टेटस को मुझे लगता है कि अभी कुछ और समय तक के लिए बना रहेगा। लेकिन अगर मटेरियल डिफरेंस उसमें आ जाए, जैसे 50-55 सीट घट के 20-25 हो जाए, 30 हो जाए, या फिर वो बढ़ के 75 80 100 हो जाए, तो आपको कुछ आ, हलचल दिख सकती है। लेकिन अगर unless Congress reaches close to 100 और क्लोज टू 25-30, स्टेटस को मोर और लेस बना रहेगा कम से कम एक दो साल तक, क्योंकि वो व्यवस्था ऐसी है कि उसको कोई शेक करने के लिए अभी तैयार नहीं है। राहुल गांधी उसके सर्वे सर्वा हैं और जैसे वो चाहेंगे कम से कम नियर टर्म में पार्टी वैसे ही चलेगी, अनलेस कि कोई ऐसी घटना हो जाए जो हम लोग के मतलब फॉर से हम लोग को देख नहीं पा रहे हैं। मुझे नहीं लग रहा है कि कोई बहुत बड़ा शेक आउट Congress में इमीडिएटली रिजल्ट के बाद होगा, unless that result is dramatically different than what it was in 2019।
25-30 में आ जाएगी Congress तो क्या होगा?
तो मुश्किल होगी, तो मुश्किल हो सकती है ऑलरेडी, मतलब अगर 25-30 पर आ जाए तो
एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चन।
नहीं, कांग्रेस पार्टी या उस विचारधारा के लिए एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चन नहीं है, लेकिन उसकी जो लीडरशिप है उसके लिए तो जरूर आ जाएगी। अगर आप 15 साल के बाद 2014 में हारे, चलिए एक शौक लोगों ने बर्दाश्त कर लिया, 19 में हारे बर्दाश्त कर लिया, अब अगर 2024 में भी आप उससे भी नीचे चले जाते हैं, मटेरियली नीचे चले जाते हैं, तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं चिंतन भी होगा और उस चिंतन से कुछ उथल पुथल की स्थिति भी बन सकती है।
और ये अगर बाकी रीजनल पार्टीज को देखें तो उसमें किसमें पोटेंशियल है थर्ड अल्टरनेटिव का? आप हो, टीएमसी हो,
नहीं, रीजनल पार्टी तो कोई अपने आप में देश के स्तर पर, इसीलिए तो रीजनल पार्टी की उस, उसमें पोटेंशियल तो भाई जो भी आगे दस साल के लिए मेहनत करेगा, उस तरह के प्रयास करेगा, उसमें पोटेंशियल हो सकता है।
पोटे, पोटे, पोटेंशियली
लेकिन देश में पिछले एक डेढ़ सौ साल के इतिहास को आप देखेंगे तो नेशनल स्तर पे राजनीतिक ताकत बनाना इतना आसान नहीं जितना लोग समझते हैं। पिछले पचहत्तर सालों में, पिछले बल, आप आज़ादी से पहले भी चले जाइए तो डेढ़ सौ सालों में इस देश में in true senses, real sense, दो ही नेशनल पार्टी बनी, एक कांग्रेस और एक भाजपा। कांग्रेस का आप इतिहास देख उठाकर देख लीजिए, जब ये कांग्रेस बनी आ, उसके बाद करीब तीस बरस लगे उस कांग्रेस को देश के स्तर पर राजनीतिक ताकत हासिल करने में, और गांधी जी जैसा नेतृत्व मिला तब हुआ। यही हाल कमोवेश भाजपा का रहा है। जनसंघ की ताकत दो उन्नीस सौ पचास में जो थी, उसके बाद उनका एक लंबा दौर चला है, जबकि जनसंघ एक तरीके से खत्म ही हो गया। फिर से उस विचारधारा के लोगों ने अपने आप को पुनर्जीवित किया जब 1980 में भाजपा के तौर पर जनसंघ का प्रादुर्भाव हुआ, और 1980 के बाद करीब करीब 12-13 साल उनको देश स्तर पर, हर स्तर पर मेहनत करनी पड़ी, तब जाकर उनको देश के स्तर पर वो पहचान, वो जगह मिली, जबकि वो देश तो इत, ऐसा नहीं है कि आप आज दल बनाइएगा और पूरे देश में जाकर कल उसके बड़े राजनीतिक ताकत बन जाइएगा। बहुत बड़ा देश है, 1.3 बिलियन, मतलब पहली बार ह्यूमन हिस्ट्री में एक बिलियन से ज़्यादा वोटर्स होंगे इस बार इस चुनाव में। 100 करोड़ लोगों को मिलना, उनको समझाना, उनको अपनी बात से जोड़ लेना, ये साधारण बात नहीं है। इसलिए नेशनल किसी भी छोटे दल को या किसी एक व्यक्ति को या समूह को पूरे राष्ट्र के स्तर पर अपनी पहचान, अपनी जगह, अपना प्रभाव बनाने में बहुत समय लगेगा। और अभी टेक्नोलॉजी है तो थोड़ा उसको आप तेज़ी से कर सकते हैं टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से, लेकिन फिर भी जो चीज़ करने में किसी को 40 बरस लगा है तो उसको करने में शायद अभी 10 बरस लगेगा, लेकिन उतना समय तो लगेगा।
बिहार के विकास के लिए आपने कोई ब्लू ब्लूप्रिंट तैयार किया है? आप जो कह रहे हैं हाँ।
बिल्कुल ब्लूप्रिंट जो है, मैंने ये जो पूरी व्यवस्था है, ये ऐसा नहीं है कि मैं ब्लूप्रिंट बना के आया, मैं पार्टी बना कर आया, मैं बता रहा हूँ कि मैं वो नेता हूँ। ये सब चीज़ इस पदयात्रा के से ही निकलना है। पदयात्रा के जो तीन उद्देश्य हैं, पहला उद्देश्य है कि पहले सामूहिक तौर पर बिहार के लोग ये माने, समझे, चिंतन करें कि नहीं, हम अब राजनीतिक बंधुआ मजदूरी नहीं करेंगे, ना जात के नाम पे, ना धर्म के नाम पर, ना लालू के डर से, ना भाजपा के डर से, हम अपने बच्चों के लिए वोट करेंगे। दूसरा प्रयास है कि अगर ये सब लोग तैयार हैं तो भैया विकल्प, एक नया बढ़िया विकल्प बनाया जाए ताकि सब लोग मिलकर एक नया दल बनाए, Prashant Kishor ना बनाए, बिहार के लोग बनाए, Prashant Kishor उसमें मदद कर रहे हैं। और तीसरा पदयात्रा का क्या उद्देश्य है कि बिहार के हर पंचायत का अलग अलग अगले दस बरस की योजना बनाई जाए। उस पंचायत का जब हम लोग पदयात्रा कर रहे हैं तो हम तो चलते हैं दस दिन, दस दिन हम रुकते हैं।
पंचायत वाइज आप बना रहे हैं।
पंचायत वाइज पूरे साढ़े आठ हजार पंचायत का मैं सोलह महीने में सिर्फ मैं बारह जिलों में गया हूँ।
हम्म।
इतना समय क्यों लगता है? इतना समय इसलिए लगता है कि जितने दिन हम मैं चलता हूँ करीब करीब उतने ही दिन मैं जिले में रहता हूँ। हर मेरे साथ जो सैकड़ों लोग काम कर रहे हैं, हर पंचायत की स्थिति का अध्ययन कराते हैं, फिर हम लोग उसको बैठकर उसका चिंतन करते हैं और जो सैकड़ों विशेषज्ञ देश दुनिया से जिसको मैंने जोड़ा है इस परिकल्पना में, उनकी मदद से यो योजना बनाते हैं कि अगर कल मौका मिल जाए तो इस पंचायत को अगले दस बरस में कैसे विकसित किया जाएगा। और उस पंचायत की जो समस्या है, कहीं जल जमाव है, कहीं रोड नहीं है, कहीं अस्पताल नहीं है, इन बातों की चर्चा तो उसमें करते ही हैं। उसके साथ साथ हर पंचायत के प्रोग्राम में दस वर्षीय जो प्रोग्राम बना रहे हैं उसमें तीन चीज बताई जा रही है। पहला कि हर पंचायत में बिहार में बच्चों के पढ़ने के लिए अच्छी व्यवस्था कैसे की जाएगी। दूसरा, हर पंचायत में 800 से 1200 नए रोजगार के अवसर कैसे पैदा किए जाएंगे ताकि किसी को यहाँ रोजगार के लिए, मजदूरी के लिए बाहर नहीं जाना पड़े। नौकरी नहीं मिलेगी लेकिन मजदूरी कम से कम 10, 12, 15 हजार की लोगों को अपने पंचायत ब्लॉक में मिल जाए, इसकी योजना बना रहे हैं। और तीसरा, खेती को यहाँ खाने वाली खेती से कमाने वाली खेती कैसे बनाया जाए। जैसे गांव देहात में हम लोग, आप बिहार में सुनते होंगे, लोग कहते हैं भैया गांव में आए हैं अभी खेती, खेती का रोपनी का समय है, इसके बाद कमाने के लिए लुधियाना जाएंगे। मतलब लोग, लोग खेती को कैसे देखते हैं? खेती वो आके इसलिए करते हैं ताकि बाल बच्चों को खाने की व्यवस्था हो जाए, कमाने के लिए वो मजदूरी करने जाते हैं। मैं वो व्यवस्था बदलना चाहता हूँ, खेती को खाने वाले के बजाय खाने वाली खेती से कमाने वाला खेती बनाना चाहता हूँ। और ये तीनों चीज की योजना पंचायत वार में बना रहा हूँ। और जब ये दल जब भी बनेगा पदयात्रा खत्म होने के बाद, तो चुनाव के नजरिए से नहीं, ये सारे साढ़े आठ हजार पंचायतों का योजना पहले जारी करूंगा ताकि आप बिहार की जनता ये देख पाए कि उनके पंचायत के विकास के लिए Jan Suraaj की योजना क्या है। देखने समझने के बाद उसको ठीक लगे तो फिर वो वोट करे, उनके साथ जुड़े।
2025 में आप असेंबली में जाएंगे इलेक्शंस में एज ए पॉलिटिकल पार्टी?
मैं 2024, 2025, 26 नहीं देख रहा हूं। इस पदयात्रा का कोई समय, दिन, किलोमीटर नियत नहीं है। इसमें एक चीज फिक्स है कि हमें पूरे बिहार में जाना है। जिस दिन मैं कम से कम दो तिहाई से ज्यादा बिहार कर लूंगा, उसके बाद सब लोग मिलकर अगर तय करेंगे कि दल बनने का अब सही समय आ गया है तो दल बना लिया जाएगा, और दल जब बनेगा तो उसके बाद स्वाभाविक तौर पर उसके बाद जो भी चुनाव होगा, वो चाहे मुखिया का चुनाव हो या असेंबली का चुनाव हो, उसको पूरी ताकत से लड़ा जाएगा। अभी तक का जो शेड्यूल है, मैंने आधा बिहार पूरा किया, करीब करीब 120 विधानसभा हम लोग पैदल चल चुके हैं। 120 करने में और साल भर, डेढ़ साल का समय लग सकता है। तो अगर असेंबली के चुनाव नियत समय पर हुए तो मेरा अपना मानना है कि उसके साल भर पहले ही ये प्रक्रिया पूरी हो गई होगी और दल बन गया होगा, और जब दल बनेगा तो निश्चित तौर पर 243 सीट लड़ेंगे।
क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि एक्सपेक्टेशंस बिल्ड होते जा रहे हैं। अब लार्जर एक्सपेक्टेशन स्टेट वाइज तो मैं अभी घूमूंगा तो पता चलेगा, लेकिन आपकी टीम जो है, मैं देख रहा हूँ लड़के जॉब छोड़ के आ रहे हैं, इंजीनियर्स से छोड़ के आ गए कहीं और, कुछ तो मैं आंध्रा से देख रहा हूँ, आंध्रा यूपीएससी की तैयारी करके छोड़ के आ गए। अब इनका जो एक्सपेक्टेशन है आप में कि आप डिलीवर करेंगे, वो time frame.
नहीं नहीं, आप तो आप तो दो चार लोगों से मिल रहे हैं।
हाँ।
मैं इस इस पूरी व्यवस्था में पंद्रह सौ से ज़्यादा लड़के लड़के और लड़कियां वो इसमें जुड़े हुए हैं, वॉलंटियर के तौर पे, फेलोज के तौर पे, पेड कॉलीग्स के तौर पे। तो ये सारे लोग जुड़े हुए हैं सीखने के लिए। बहुत सारे लोग इसलिए जुड़े हैं कि वो इसको, इस एक्सपेरिमेंट को ऐसा देख रहे हैं कि शायद इससे कुछ बड़ा निकल सकता है। बहुत सारे लोग यूपी बिहार के इसलिए जुड़े हैं कि वो बिहार यूपी में चीज़ों को बदलते हुए देखना चाहते हैं। और इन पंद्रह सौ में मेजॉरिटी उन लड़कों का, उन बच्चों का है जो बिहार के हैं, जो सही मायने में देखते हैं कि भाई बिहार को सुधार सुधारने का एक सही प्रयास है, इसमें उन्हें योगदान करना चाहिए।
सही, thank you very much for talking to us. Thank you very much.
Thank you very much, thank you.